जय मता दे लीजर्शिप करने वाले होते हैं साथी साथ अपनी स्थिर्टा और सुसंगती के कारण भी बहुत ज़्यादा माने जाते हैं प्यार में सिंग जातकों कोई चोड़ तोड़ हो ही नहीं सकता ये सबसे अधिक वफदार साथी होते हैं और इसे ही प्यार करने वाले होते हैं तो ऐसे ही प्यार करने वाले प्रेमी के लिए मार्च का महीना कैसा रहने वाला है ये जान लेते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके करियर के लिहाद से मार्च का महीना कैसा होगा आपके दसवे घर का स्वामी शुक्र आरोही स्वामी सूरे के साथ यूती में हैं जिसका तात्पर्य क्या है आप इस समय के दौरान सक्रिये हैं और अपने पेशे के लिए फून रूप से समर्पित रहेंगे सो पूरे महीने आपके दिमाग में आपकी नौकरी या बजनस से चूरी हुई चीजें चलती रहने वाली हैं हर हाल में उन से आपको बढ़त और विकास के बारे में सोचना है और दिशा में आपको कारेरत रहना है किस चीज के लिए आगे बढ़ने की दिशा में जैसे कि कहा करनी कृतनी से जाधा ताकतवर होती है तो आपको भी चार लार बनाना है आपको इन सभी चीजों के लिए बहुत जाधा प्रयासरत रहना है और उसके बाद ही आपको मिलेगा आपको बहुत जल्द दिखेगा जस्वे घर के स्वामी शुक्र महिने में पहले आधे हिस्से में जो है सात्वे घर में है जो कि एक बहुत अच्छा योग बना रहे हैं जो लोग यात्रा परिवाहन और बाहन के से सम्बंदित वेबसाइब से हैं उनका जो काम है वो अनुकूल परिणाम होगा उनके लिए इ सिंग राशी के जो चात्र जातक हैं उनके लिहाज से जो ये साल का तीसरा महिना यानि के मार्च का महिना है वो थोड़ा सा संघर्श पूर्ड रहने वाला है क्योंकि आपके दूसरे घर का जो स्वामी है वो बुद्ध आपके छटे घर में होगा और इस तरह से पूरे सब लेकिन जो पल मिलता है जो परिणाम मिलता है वो बहुत जादा अच्छा होता है यदि आपके पास भाशा से सब्मंदित विशो में अच्छी कमांड होगी तो आप इस दिती में बहुत अच्छे से बाहर निकल सकते हैं जिन लोगों की दूसरी भाशा सीखने की योजना है उन्हें इस महीने के दौरान थोड़ा सा कंसंट्रेशन करने की ज़रूरत है क्योंकि इस अविदी के दौरान आपका कोशल कुछ भी नया सीखने का जजबा बहुत ही आपके लिए बढ़िया ले करके आने वाला है आपको शोध करताओं के लिए बता दू कि महीने में चुनोतियों का सामना उन्हें करना पड़ सकता है आपके पाचवे घर का स्वामी छटे घर में और छटे घर में स्वामी जो शनी के साथ मौजूद है ऐसी स्कती में आपको विश्यों को और अपने आसपास के वातावरन क साथ तालमेल बिठाने में थोड़ा सा मुश्किल दे सकता है अब बात कर लेते हैं आपके फामिलियर लाइफ की याने के पारिवारिक जीवन की तो सिंख राशी के जातकों के पारिवारिक जीवन के बारे में सोचे तो माज के महीने में कुछ खास नहीं तेहने वाला आप के परिवार के लोगों के साथ आपके तालमेल थोड़े से बिगड़ सकते हैं आपके बीच लड़ाई छगड़ा भी हो सकता है और आपको इस जोरान ऐसा भी महसूस हो सकता है कि आपके घर वाले आपसे कोई बात जो है वो छिपा रहे हैं जोसकी वज़े से परिवार के मह प्रकीन मानिये, आपके मन को इतनी शांती देने वाली है, कि आपको फिर से वापस से उतनी ही एनर्जी आजाएगी जितनी पहले थी. और इस महीने दोस्तों और दोस्तों की तरफ आपका जो जुकाओ है, वो भी बहुत ज़ता बढ़ जाएगा. आपके करीबी दोस्त, आपकी बात को सुनेंगे भी, उसे समझेंगे भी और साथ ही साथ आपको सपोर्ट भी करेंगे. आप उनसे अकसर मिलेंगे और आकस्मिक आउटिंग या डिनर के लिए आप बाहर भी जा सकते हैं. अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ की और नारड लाइफ की. सिंग राशी के जातोकों का प्रेम जीवन जो है वो आसान नहीं होता. वो भावक होते हैं, उमीदे उनकी सात्वे आस्मान पर होती है और यही वज़य है कि जब उन्हें पार्टनर से उतनी जादा अटेंशन नहीं मिलती है तो क्या होता है उन्हें थोड़ा सा स्ट्रेस हो जाता है. सिंख राशी के तहट पैदा होने वाले लोग जल्दी से प्यार में पढ़ते नहीं हैं लेकिन जब वो प्यार में पढ़ जाते हैं तो वो अपने पार्टनर को बहुत जादा जो है अपने पार्टनर के लिए बहुत जादा लॉयल हो जाते हैं आपका पंच्यम भाव का स् इस पती छटे भाव के स्वामी शनी के साथ छटे भाव को दर्शा रहा है और इस दोरान आपका अपने प्रेजनों के साथ किसी मुद्धे पर टकराओ को ननिश्यत है। एकदम से आनन फानन में आकर कोई भी रिष्टा आप तोड़िएगा नहीं, किसी भी रिलेशन को ब्रेक करके बाहर मताईएगा, हरबड़ी में लिया गया, फैसला हमेशा खलत होता है, सोचिए, समझिए और ठोड़ा सा भहरे बनाई रखिए। बरस्तदिया हैं कभी बनती ह और कभी बिगर जाती है, अब बात कर लेते हैं आपके आर्थिक जीवन की, तो मार्च के पहले सब्ता के बाद सिंग राशी के जो जातक हैं, उनका वित्तिय व्रधी जो है, उनकी अच्छी रहने वाली है, मार्च के शुरुवात में बुद्ध आपके छटे घर में होगा और दरान आप अपने रण या किसी भी तरहां के जो लोन हैं उन्हें पूरा कर देंगे, फिर अन्तता दूसरे और ग्यारवे घर के स्वामी वुद्ध को सिंग राशी के जातकों के लिए धनका खारक है, जो उनके साथवे घर में गोचर करेगा और इस घर में बचत और आ इस समय के दौरान आपकी आए का प्रवाह बहुत अच्छा होगा और आप अतीत में किये गए किसी निवेश इसे अच्छी कमाई भी करेंगे, इसके अलावा आप अपने मौजूदा वेब साय याने कि आपका जो प्रिजन टाइम का बिजनस है उससे भी आपको अच्छे मिलने वाले हैं, करमचारियों की वेतन में व्रद्धी अपदनूती भी आपको मिल सकती अगर आप करमचारी हैं, वित में सुधार होना है, माल्च का ये महीना सिंग राशी वालों के लिए वितिये प्रचुरता भी लेकर आने वाला है और आपकी आर्टे कस्ति को बहुत ब्यूचत नहीं है, अब बात कर लेते हैं आपकी हल्थ से जुड़ी हुई, तो मार्च के महीने में आपका स्वास्ते कैसा रहने वाला हैं, थोड़ी सी आपको परिशानी दे रहा है, महीने की शुडवात व्यक्तिकत जीवन में गड़बडी के साथ आएगी, स्वास्त को लेकर के थोड़ी सी आपको परिशानी होगी, भाबनात्मक असंतुलन आपके लिए लेकर आएगी, आपका मेंटल पीस छिंच आएगा, और आपको कुशलता से इन सभी चीजों से निपटना है, और हाँ, यकीन मानिए आप निपट भी लेंगे, मार्च के चौते सब्दा के दौरान सूर आपके आठ घर में होगा, जो आपके लिए बिमारी का कारण बन सकता है, आप हीट, स्टोक, पेट की समस्या, आख की समस्या और खराब दिश्टी की वज़े से थोड़ा सा पीडित रहेंगे, आपको दौरान कुछ हार्मोन से जुड़ी हुई परिशानिय यही कि एतियात की रूप में आपको थोड़ा सा घरम और मसालेदार भूजन करने से परेज करना होगा, शरीर को जितना जादा संभाव हो सके, पानी दीजिए, आप पानी पिएंगे तो आपका जो बोड़ी है, वो बहुत हाइटरेट होगी और इसकी वज़े से आपको ब बहुत जादा अच्छे परिणाम मिलेगे, तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी, अगर आपको अच्छी लगी तो मेरे इस वीजियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चानल को सब्सक्राइब करिए और हाँ, बैल आइकन जरूर प्रेस कर दीजेगा, क्योंकि म और मेरे साथ मेरी बहुत सरी सहयोगी भी आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आती रहती हैं, तो आपको उनका नोटिफिकेशन्स मिलता रहेगा और आपको समय समय पर आप से जुड़ी हुई आपकी महत्पपूर्ण जानकारिया मिलती रहेंगी, खुश रहिए, हस्ते रह प्यार पैसा परिवार या कुछ और हर सवाल का सीधा और सठीक जवाब एस्टो सेजवार्दा के सरिये जोतिश्यों को फोन लगाएं और किस्मत का साख पाएं